फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel Hindi GK tricks पर। तो देखिए फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सामान्य ज्ञान, यानी जो हमारी सीरीज चल रही है RRB, NTPC, RRC, group D और मिनिस्टर वाले एग्जाम्स के लिए gk की, इसका ये पार्ट सेवन और इसमें हम 50 क्विज मोस्ट इंपोर्टेंट डिस्कस करने वाले हैं। तो I hope आपने इसके पहले सिक्स पार्ट देख लिए होंगे, अगर आपने नहीं देखे हैं तो आपको राइट कॉर्नर में आई बटन मिल जाएगा, वहाँ से आप इनको देख सकते हैं। या फ्रेंड्स नीचे डिस्क्रिप्शन में उस पूरी प्लेलिस्ट का आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से भी आप उसको देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स I hope ये वीडियो आपको पसंद आए, इसको लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो यह है ऋग्वेद, यानी सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद। नेक्स्ट है नंबर दो, जाली दस्तावेजों का पता मुख्यतः किन किरणों द्वारा लगाया जाता है? तो ये लगाया जाता है परावैगनी किरणों के द्वारा। नंबर तीन है, भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो ये थे सुकुमार सेन। फोर है, रज्मनामा किसका फारसी अनुवाद है? यानी रज्मनामा, और फ्रेंड्स ये अकबर के टाइम में हुआ था, तो ये किसका है? महाभारत का। ठीक है फ्रेंड्स, यानी महाभारत का जो फारसी अनुवाद हुआ था, क्वेश्चन ये भी आता है किसके टाइम में हुआ था? अकबर के टाइम में। नेक्स्ट है फाइव, ध्वनि किस माध्यम से होकर नहीं गुजर सकती? यानी ध्वनि जो होती है किस माध्यम से नहीं गुजर सकती? तो ये निर्वात से नहीं गुजर सकती। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा। नेक्स्ट है, संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष थे, तो ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगर बात आती है अस्थायी की तो सच्चिदानंद सिन्हा, और अगर बात आती है स्थायी की तो यह है राजेंद्र प्रसाद। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है एट, एशिया का बंजर भूमि किसे कहते हैं, मतलब क्या, क्या कहलाता है? तो ये थार मरुस्थल। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमने फिफ्टी क्विज में साइंस, ज्योग्राफी, हिस्ट्री सारी और संविधान सारी क्वेश्चन हमने इसमें इंक्लूड किए, कुछ सब नहीं छोड़ा है, पूरे सब्जेक्ट वाइज हमने इसमें इंक्लूड किए हैं। तो क्वेश्चन है एशिया का बंजर भूमि कहलाता है, तो क्या कहलाता है? थार मरुस्थल। नाइन है, वर्षा की बूंद गोलाकार किस कारण होती है? यानी वर्षा की बूंद जो गोल होती है फ्रेंड्स किस कारण होती है? तो ये पृष्ठ तनाव के कारण। और फ्रेंड्स यहाँ पे पृष्ठ तनाव की जगह आपको सतही तनाव भी देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि पृष्ठ और सतह एक ही होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? तो ये होता पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। और फ्रेंड्स किसके मध्य हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य, जिसमें बाबर विजयी हुआ था। नेक्स्ट है इलेवन, कोयले के किस रूप में अधिकतम प्रतिशत कार्बन पाया जाता है? तो ये पाया जाता है एंथ्रेसाइट में। ट्वेल्व है, के समुद्री तट की रेत में भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है? तो इसमें पाया जाता है थोरियम। थर्टीन है, त्रिपिटक किसका धार्मिक ग्रंथ है? तो त्रिपिटक जो है फ्रेंड्स ये बौद्धों का धार्मिक ग्रंथ है।
नेक्स्ट है फोर्टीन, स्वेज नहर जोड़ती है, यानी स्वेज नहर किस किस को जोड़ती है? तो ये जोड़ती है लाल सागर व भूमध्य सागर को। फिफ्टीन है, ब्रह्म समाज के संस्थापक थे, यानी ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो की थी राजा राम मोहन राय ने। नेक्स्ट है सिक्सटीन, दिलवाड़ा के चालुक्य मंदिर यानी जिसे जैन मंदिर भी कहा जाता है, कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है राजस्थान में। सेवनटीन है, अष्टाध्यायी किसकी रचना है? तो अष्टाध्यायी किसकी रचना है फ्रेंड्स? पाणिनि, यानी अष्टाध्यायी के जो रचयिता है वो कौन है? पाणिनि है। नेक्स्ट एटीन, सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? तो किसके तट पर है ये? ताप्ती नदी के। नेक्स्ट है नाइनटीन, प्रकाश वर्ष किस वस्तु को नापने की इकाई है? तो ये दूरी को मापने की इकाई है। ट्वेंटी है, सूर्य के प्रकाश का कौन सा भाग सौर कुकर को गर्म करता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे भाग आ जाए या किरणें आ जाए कि कौन सी किरणें करती हैं, तो आपको क्या करना है? अवरक्त किरणें। ठीक है फ्रेंड्स, जो प्रेशर कुकर सॉरी सौर कुकर होता है उसको कौन गर्म करता है? अवरक्त किरणें करती हैं। और फ्रेंड्स इस सीरीज को अगर आप एवरी वीक चाहते हैं, यानी कि ये जो आज Friday है, Friday के दिन हम एवरी वीक ये हम किसी वीक में डालते हैं और किसी वीक में जो है History का पार्ट डाल देते हैं, तो अगर एवरी वीक चाहते हैं तो आप कमेंट कर दीजिए। नेक्स्ट है, व्हीलर द्वीप का नया नाम क्या है? तो इसका नाम है अब्दुल कलाम द्वीप, यानी व्हीलर द्वीप का जो नया नाम है वो क्या है? अब्दुल कलाम द्वीप है। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू, भारतीय राज्य की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो ये थी सरोजनी नायडू। ट्वेंटी थ्री है, सूर्य के चमकीले भाग को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं फोटोस्फीयर। ट्वेंटी फोर है, किस नदी को चीन का शोक कहा जाता है? इसे हुआंगहो नदी को, यानी हुआंगहो नदी को चीन का शोक कहा जाता है। ट्वेंटी फाइव है, पृथ्वी के वातावरण में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पृथ्वी के वातावरण में बताएं, ठीक है, तो यह है नाइट्रोजन। अगर बात आती है ब्रह्मांड की, ठीक है, तो उसमें कौन सा हो जाता फ्रेंड्स? हाइड्रोजन हो जाता। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स, बैरोमीटर की रीडिंग में अचानक गिरावट का तात्पर्य क्या है? तो इसका अचानक गिरावट का है तूफान। ठीक है फ्रेंड्स, अगर बैरोमीटर की रीडिंग में अचानक गिरावट आती है तो इसका क्या है कि तूफान आने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर धीरे धीरे आती है तो वर्षा, और धीरे धीरे अगर ऊपर चढ़ता है तो क्या होता है कि मौसम साफ है। ठीक है, नेक्स्ट है, चश्मे बनाने में किस कांच का प्रयोग किया जाता है? तो किया जाता है क्रूक्स कांच का। ट्वेंटी एट है, रेशम के कीड़े किन पर पलते हैं? तो मलबरी। अब देखिए फ्रेंड्स, मलबरी बहुत सौ को पता होगा, ये बहुत सौ को नहीं, तो ये होता है सहतूत को बोलते हैं, सहतूत के पत्ते पर। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन, जीका वायरस का वाहक मच्छर कौन सा है? तो यह है एडिस मच्छर। थर्टी है, डीएनएस क्या है? तो डीएनएस की यानी फुल फॉर्म क्या है? तो इसका डोमेन नेम सिस्टम। थर्टी वन है, राजस्थान में परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? तो स्थित है रावत भाटा में। ठीक है फ्रेंड्स, थर्टी टू है, टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? तो किसका है? शनि का। थर्टी थ्री है, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष में हुआ था? तो ये होता नाइनटीन थर्टी वन यानी उन्नीस सौ इकतीस में। थर्टी फोर है, अंतिम मुगल बादशाह कौन सा था? तो अंतिम मुगल बादशाह था बहादुर शाह जफर।
नेक्स्ट है थर्टी फाइव, हम साहित्य के संरक्षक थे, तो ये थे पांड्य, यानी संगम साहित्य के संरक्षक पांड्य थे। थर्टी सिक्स है पुरालेख शास्त्र किसका अध्ययन है? तो यह है शिलालेख का। थर्टी सेवन है अजात शत्रु किसका पुत्र था? तो ये था बिंबिसार का। थर्टी एट है बीबी का मकबरा किसके द्वारा बनाया गया? तो ये बनाया गया था औरंगजेब के द्वारा। थर्टी नाइन है बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो स्थित है औरंगाबाद, और औरंगाबाद कहाँ पे है फ्रेंड्स? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है फोर्टी, औरंगजेब का निधन कब हुआ? तो औरंगजेब का निधन हुआ था सत्रह सौ सात में। फोर्टी वन है कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो की गई थी सर विलियम जोन्स के द्वारा। नेक्स्ट है फोर्टी टू, आर्य समाज के संस्थापक थे, तो आर्य समाज के संस्थापक थे दयानंद सरस्वती। फोर्टी थ्री है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, तो ये थी एनी बेसेंट। फोर्टी फोर है संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, तो ये थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, यानी doctor B R Ambedkar. Forty five है हमारे राष्ट्रीय ध्वज में स्थित चक्र किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो ये करता है सत्य का, यानी हमारे राष्ट्रीय ध्वज में जो स्थित चक्र होता है उसमें चौबीस तिलियां होती है और वो किसका प्रतिनिधित्व करता है? सत्य का। फोर्टी सिक्स है सबसे गर्म ग्रह है, तो यह है शुक्र। फोर्टी सेवन है किस देश में कोयले का सर्वोच्च भंडारण है? तो किसमें है ये? अमेरिका में है। नेक्स्ट है वस्तु का द्रव्यमान। अब वस्तु का द्रव्यमान क्या होता है फ्रेंड्स? सब जगह समान रहता है, ठीक है, द्रव्यमान कहीं वस्तु का नहीं बदलता है। फोर्टी नाइन है प्रथम प्रोसेसिंग भाषा, यानी कंप्यूटर की जो प्रथम प्रोसेसिंग भाषा थी वो कौन सी है? फोरट्रोन। फिफ्टी है बैकेलाइट क्या है? तो बैकेलाइट क्या है फ्रेंड्स? एक पॉलीमर है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने फिफ्टी क्विज कंप्लीट कर ली है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।